भारत की राजधानी दिल्ली में 31 दिसंबर को एक वारदात होती है और उस वारदात में हमारी एक बेटी को 12 किलोमीटर तक सोच समझकर घसीटा जाता है और तब तक घसीटा जाता है जब तक उस बेटी की मौत नहीं हो जाती है। वहीं पर Delhi Police अगर देखें अपनी छवि को बचाने के लिए, और भाजपा का एक नेता जो पांच लोग गाड़ी में सवार थे, जिस गाड़ी के नीचे बेटी को घसीटा जा रहा था, उन पांच नेता लोगों में भाजपा का मनोज मित्तल शामिल है। भाजपा अपने इस नेता को बचाने के लिए और Delhi Police अपनी छवि को बचाने के लिए लगातार लगातार इस मामले को कमजोर कर रही है, अपराधियों को बचाया जा रहा है। और उससे बड़ी बात है कि जिस लड़की को तीन दिन के बाद Delhi Police मीडिया के सामने लाती है, ये दावा करती है कि वो दिल्ली, वो उस मृत पीड़िता की सहेली है, परिवार का कहना है कि वो उस निधि को जानते ही नहीं है। तो सबसे बड़ी बात है कि 2012 दिसंबर ही था जब निर्भया हुआ था एक दशक पहले, तो यही वो दो राजनीतिक दल थे, भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी, जो उस समय धरने कर रहे थे। देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री के इस्तीफे मांग रहे थे। आज एक दशक के बाद ठीक दिसंबर 2022 में फिर अपराध होते हैं और ये फिर धरने देते हैं। आज हम सब मांग करते हैं कि भारत की राजधानी दिल्ली, मैं जब आपसे बात कर रही हूं तो दिल्ली के ही आदर्श नगर में हमारी एक बेटी को चाकुओं से गोद दिया गया है।